Hello everyone, myself Sonia Sharma. Today we are discuss about class 11th chapter 18. इसमें हम एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं blood group. Blood group है क्या? देखो, हम लोग अलग अलग प्रकार की इंसान इस धरती पे रहते हैं, तो आपने देखा होगा किसी का blood group ए है, किसी का बी है, किसी का ए बी है और किसी का ओ है। तो ये blood group क्यों है, इनके पीछे क्या रीज़न है, तो ये सब हम इस इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो देखते हैं, एक वर्ड है I S B T. इस वर्ड का मतलब है international society for blood transfusion. ठीक है, जहाँ पर ब्लड का सारा डाटा होता है। तो इन्होंने क्या बताया था भाई, सिर्फ ये ए बी blood group नहीं है, थर्टी blood group है टोटल। कितने हैं बेटा? थर्टी blood group. थर्टी अलग अलग प्रकार के blood group हैं और इनके ऊपर जो एंटीजन पाए जाते हैं वो अराउंड अराउंड जो पाए जाते हैं वो होते हैं हंड्रेड प्रकार के एंटीजन पाए जाते हैं। कितने प्रकार के? हंड्रेड प्रकार के एंटीजन जो डिटेक्ट किए गए हैं वो किसके ऊपर डिटेक्ट किए गए हैं? इस आरबीसी के ऊपर क्या करे गए हैं, वो डिटेक्ट किए गए हैं। ठीक है, ये मान लो आरबीसी है, इसमें अलग अलग प्रकार के जो है एंटीजन डिटेक्ट किए गए हैं। हम लोग देखो, जब भी कभी रिसर्च होती है तो सीधा ये नहीं है कि A B O blood group ही आ गया होगा। ठीक है, तो जो blood group सिस्टम है वो अलग अलग प्रकार के blood group सिस्टम है वो बेटा कौन कौन से हैं? ए बी ओ है, एक आर एच है, आर एच सिस्टम है, एम एन एस सिस्टम आता है, इसके अंदर और कौन सा आता है बेटा? डफी सिस्टम आता है, अलग अलग प्रकार के हैं, लुइस है, केल सिस्टम है, ये अलग अलग प्रकार के सिस्टम आते हैं। ठीक है, जो मोस्ट क्लिनिकली अप्रूव्ड थे वो कौन कौन से थे? ए बी ओ और आर एच। तो हमें ये दो पढ़ने हैं। ठीक है, कौन कौन से पढ़ने हैं? ए बी ओ और आर एच। क्या क्या है इनके ऊपर आर एच फैक्टर जो है इसमें हम पढ़ते हैं। Let's we start. हमें पता है भी जो blood group होते हैं वो डिफरेंट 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 एक्सपेक्ट होते हैं, है ना। तो various type of a grouping of blood वो देखी गई थी। हमने कौन से पढ़ने हैं? टू सच ब्लड ग्रुपिंग हमने पढ़ने हैं, जैसे मैंने अभी बताया। इसमें NCERT में लिखा हुआ वही लिखा हुआ है कि ए बी ओ पढ़ना है और R H are widely used over the world. देखो जैसे इसमें केल सिस्टम है, एम एन एस सिस्टम है, लुइस सिस्टम है, डफी सिस्टम है, बहुत सारे सिस्टम है blood group के। बट जो मोस्ट क्लिनिकली अप्रूव्ड थे वो कौन कौन सा था? A B O and R H. हम लोगों को ये पढ़ना है। तो A B O blood grouping, तो देखें यहाँ पे लिखा है क्रोमोसोम एट पे जो A B O blood group के जो जीन्स होते हैं वो कहाँ पर पाए जाते हैं बेटा? क्रोमोसोम एट पर पाए जाते हैं। कहाँ पर पाए जाते हैं? क्रोमोसोम एट पर पाए जाते हैं। ठीक है, तो पढ़ते हैं भाई जो A B O blood system है वो किस प्रेजेंस और absence of a surface antigen, है ना। जो एंटीजन है, मान लो ये एंटीजन है, इसके सरफेस पे जो अलग अलग प्रकार के एंटीजन है, वो एंटीजन ए हो सकता है, एंटीजन बी हो सकता है, एंटीजन क्या हो सकता है बेटा, सी हो, सी, सी तो नहीं, ए बी, ए बी दो ही प्रकार के एंटीजन होते हैं, ठीक है। तो इन्होंने बोला भाई chemical that can induce immune response on the RBC nearly A and B, A और बी होते हैं। Similar the plasma of a different individual contains two natural antibody, दो प्रकार की एंटीबॉडी है जो क्या करते हैं बेटा, proteins produce in the response of the antigen. कितने प्रकार के प्रोटीन्स हैं बेटा, दो प्रकार के हैं protein produce in the response of the antigen, कि कौन कौन से वो क्या कर रहे हैं बेटा, एंटीजन रिस्पॉन्स कर रहे हैं। The distribution of the antigen and antibody in the four group of the blood, उसमें कौन कौन से आते हैं बेटा, A B, A B and O. भाई एंटीजन और एंटीबॉडी के हिसाब से चार प्रकार के हैं बेटा, A B, A B and O. हम टेबल 18.1 को पढ़ेंगे बेटा, इसमें क्या है, you probability know the during the blood transfusion, जब भी हम ब्लड को एक से दूसरे में चढ़ाते हैं, the any blood can not be used. हम ऐसा नहीं है कि कोई भी ब्लड उठाए और उसको डाल दिए, नहीं, हम क्या करते हैं केयरफुली मैच करते हैं, है ना, ब्लड देने वाले का भी और ब्लड लेने वाले का भी। The any blood transfusion to serve problem clumping. देखो अगर मान लो किसी का blood group ए है, ठीक है, किसी का blood group क्या बेटा ए है, अगर हम क्या करेंगे उसको बी blood group चढ़ा देंगे तो क्या होगा, क्लम्पिंग हो जाएगी। क्लम्पिंग का मतलब क्या होता है, क्लम्पिंग का मतलब होता है भाई blood group क्या हो जाएगा, फट जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, फट जाएगा, ठीक है। तो इसमें देखना ये टेबल दी हुई है, इसको बड़े ध्यान से समझो। इन्होंने बोला भाई blood group ए, तो blood group ए है तो इसके ऊपर कौन सा एंटीजन होगा, ए होगा। कौन सा एंटीजन होगा, ओ ए, ए। और इसके अगेंस्ट हमारे ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा है कौन सी एंटीबॉडी बनाएंगे बेटा, एंटी बी। कौन सी बनाएंगे, बी। डोनर ग्रुप ये किस किस को दे सकता है, ए को दे सकता है और ओ को। उसके बाद देखिए बी, मान लो बी blood group है, इन इसके सरफेस पे कौन सी है, कौन से एंटीजन होते हैं, बी। कौन से होते हैं, बी। इसके खिलाफ कौन, जो प्लाज्मा है, प्लाज्मा के अंदर कहाँ कौन से एंटीबॉडी, एंटीबॉडी होंगे बेटा, एंटी ए। देखो blood group बी होगा तो एंटीबॉडी कौन सा होगा बेटा, ए होगा, है ना। बी के खिलाफ कौन सा एंटीबॉडी है, एंटी ए है। तो ये किस किस को दे सकता है, बी को और ओ को। अपार्ट फ्रॉम that जो क्या लिखा हुआ बेटा, A B blood, A B में कौन कौन से आते हैं बेटा, जो एंटीजन प्रेजेंट होगा वो कौन सा होगा, ए बी होगा और बी भी होगा, दोनों हैं। तो इस, इसका मतलब क्या है, इसके अंदर एंटीबॉडी नहीं है। तो ये किस किसको दे सकते हैं, सभी को दे सकते हैं, ए को भी, बी को भी, ओ को भी और ए बी को भी, ठीक है। उसके बाद आता है बेटा ओ, कौन सा blood group आता है? ओ। तो ओ के ऊपर कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, है ना, तो इसके ऊपर कौन सी एंटीबॉडी होगी? कोई एंटीजन नहीं है तो दोनों की दोनों एंटीबॉडी इसके ऊपर प्रेजेंट होंगी, ठीक है। तो ये किसको दे सकता है, यानी ये दे तो सभी को सकता है, बट ले किससे सकता है? सिर्फ ओ से, है ना। तो इसको आप लोग क्या बोल सकते हो? यूनिवर्सल डोनर बोल सकते हो। यूनिवर्सल रिसिपिएंट कौन है? ए बी। तो ये लिखा हुआ है भाई, जो है जो ओ blood group है उसको यूनिवर्सल डोनर बोला जाता है, और ए बी क्या होता है बेटा? ये यूनिवर्सल रिसिपिएंट।